दिल्ली के सबजे विक्रेता रामेशवर का जो वीडियो वायरल हुआ था उसके बाद राहूल गांधी ने उन्हें अपने खर मिलने के लिए गुलाया था अब उन्ही रामेश्वर और राहूल गांधी की मुलाकात का एक वीडियो सामने आया है जिसे राहूल गांधी में अपने यूट्यूब और फेस्बुक के साथ ट्विटर में शेयर किया है और उन्हेंने लिखा है रामेश्वर ची जिन्दा दिल मेरा नाम रामेश्वर है मेरा कम मैदूरी है सब्जी बेचता हूँ कोई पड़ा लिखा हूँ नहीं किती ते अपने परवार का मुझारा करता हूँ मेरा सपना बस यही था कि मुझे चैन से दो रूटी मिलती रहे और मेरा परवार रूंपार ना रहे राउसर जैसे इनसान जो दर्द को पहँचानते हैं दुनिया का दर्द को पहँचानते हैं उन्होंने मेरी दे को पुकार कुनी मेरा कितना सौभा गया कि सर मुझे बोला रहा है भरत मिलाप होता है जैसे सुदामा का और कृष्ण जी का मिलाप हुगा था एसे साथ है आज मेरा बहुत मन था और मेरा दर्द आपने पहचाना उस दिन तंग होकर जिस दिन में मंडी में गया था मेरे पास 14-15 रुपे थे तो मैंने जब टमाटर का रेट नहीं आसर तो मैंने का मैं तो कुछ भी नहीं ले पाऊंगा क्या हुआ तमाटर बहुत मैंगा मेरी हिम्मत नहीं पड़ रही है अपका ठेला ऐसे खाली आएगा वापस कुछ और तो बहुत के लावा इतना प्यादा नहीं है यानि घर के गोजारे के लिए जए सो दो सो पचास पैदा कर के लाए मैंने कुछ भी नहीं ले पाऊंगा फि ललन टॉब बाले उनहीं से मैंने का था मुझे राहुद सर्से मिलना जरूर मिलना मेरा मन बहुत उचल उचल के कह रहा है एक बार सर्से जरूर मिलना मुझे आप सर की बुला रहे हो मैं सर थोड़ी हो मेरा नाम राहुल है आप मुझे राहुल पोई हो तो कहां से आया जा सांस की बिमारी थी दमा यहां दमा सांस पूलता था मुझे भी हलका लगा हो गया यानि रिक्सा खीचते खीचते नहीं किसता है फिर भी खीचता हूं गाओं में फिर भी खुशालते यहां आगे बहुत आपने सोचा होगा की रेको शहर जाएंगे तो थोड़ा अच्छा होगा हमने सोचा था हम जदे दिल्ली जाते हैं तो हमें वहां खुशाली मिलेगी हमारा परवार अमनचैन में रहेगा यानि सही रहेगा मारा खान पान सह हो जाएगा दोनु का मैररे और जाले बत्तर हो गया गरीवी में ज्लत ताई रहां ज्लत बहुत सर्मेरा कुछ नहीं नहीं मेरा तो पससे कोई वर कॉल रहता है कोई आप आपने में पिछले ट्वार सा ऩरम पर कोई नहीं है तर अबंगर के शवार हमारा कोई यह थाल्च में किया क्या काम किये प्युद अबन आ ना तो रहे हैं तौरे हैं नदी से प्त्थर निका लग भाख़ Gear С Prophet गोड़ी, गिट्टी, बदरपुर्ग, इसकी पल्यदारी मैंने की है। डीएपी, यूरिया, इसकी गाड़ी मैंने उतारी हैं। रोड मैंने तोड़े हैं। नदी से पत्थर निकाल करके डंफर मैंने भरे हैं। एसा कोई काम नहीं है, जो सर मैंने जनीन पर न किया। तो परवार को मैंने यहां तक ले आया है। आप आगे की मेरी हमत की। नहीं है क्योंकि आप रिक्सा भी नी चलता है। इंटामों में दर्द होने लगता है, तो बैठ जाता हूं। के दिक प्धड़ के मीचे आप इतनी महनत करते हो। आपको लगता है कि आपको जो महनत हो रही है। उसका आपको फल मिल रहा है इंदुस्तान में। मुझे तो सर कोई फल में मैंत जLP महनत की यह जा रहा हूं। सरकार ही ऐसी है सर किसी कि जब कुई सरकार वाले सुनते ही नहीं किसी की आप लोगों ने मेरी सुनी है तो आप से मैंने अपनी गवार बताई है जो गरीब है वो तो खत्म होता जा रहा है और जो अमीर है वो आबाद होता जा रहा है कुं सी बुंक्तियों अचे लगते कि आझ आउOG है क्या जोटीक्स सिंदेग आखी वेदाई आज लड़ाए मेरी गॉपान तभणते श्रल्स ऑन parked वेजा तो कोई सुनने वाला बेही थे, जो मेरी पुकार सुनता, खाना नहीं देता, मेरे पीट पाहत रख देता, मैं मेरा पूरा पेट फोल हो जाता, मगर ऐसा कोई मुझे मिलाई नहीं, आज मेरा सब दुंदूर हो गया, आप मिल गए, मुझे पूरा जहां मिल गया, आज आज इनका पराते है, तो फल भी आलाओ नहीं आपको, नहीं खालो हुए, मिलाता हूँ, आप लीजे, आप लीजे, आप लीजे, आप लीजे, जब मैंने आपका वीडियो देखा ना, मुझे बिलकुल अच्छा नहीं लगा, तो मैंने सोचा कि आपसे मैं जाके मंदी में म आपको मालम ता कि मैं आपको मिलने आपको डुनने गया था दूसरे दिन पुछ गया था आप, हाई एखा एग गा यह एग आपको बात करना चाहा था अधार्तियों का विरताव आपके साथ कैसा हो था नगया था, आर्तियों का बढ़ताव चोटे आजमी के तो कोई गिंत अब बीमार पढ़ गया, जएदे मेरी टांग में लगई तो मैं काम से नहीं जा पाया, तो ऐसे थोड़ा थोड़ा करजा भी हो गया, कितना करजा हुआ, करजा फिर बेटे की साधी जीदी सार, उसमें कितना पैसा लगा, चाला गुर्प, साड़ी तीन पौने चाला कमार खुआयसार, आप आप अपिस का मधरी? अब तो है अब आप ऐसे बात ने करोगे, भागवार्न है आसा बना तो दी है अब आप ऐसी बात नहीं करों जैसे ही आप सचाई बोलोगे लोग अब उस पत्थर को आप या पार करें या पना पैर तो रहे हैं अगर आपके दिल में कुछ है और आपने बोल दिया तो कमजोरी थोड़ी है अपको दूसरे लोगों के बारे में नहीं सोचना चाहिए वो कहेंगे वो कहते रहेंगे आप उनके बारे में मत सोचे आप जो सचाई है उसको पहचानिया और उस पर काम कीजिए आपके पापा व अकाउंट में देने थे उसके बारे मैं आप क्या सूचते है महीने के 6,000 फिर तो आम जनता ऐसी हो जाएगी सर इससे बड़ा सुकून जनता को कहीं मिलेगा ही नहीं करने अगर ऐसा होता है तो इससे बड़ा सुकून तो जनता को कभी हमने सोचा था कि ये ये करना चाहिए क् और पतियों को इतना पैसा मिलता है इतना करजा माप होता है तो थोड़ा सा पैसा हमारे गरीबों को गरीबों को गरीबों को गिलकुत दिया जाए उनका हक बनता है इतना दुख किसी ने जलाओ आपको अपनी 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 झाल